सर एक बात बताइए, पूरे डेडिकेशन के साथ हम लोग लगे रहते हैं पढ़ाई लिखाई करने में, बट कई बार हमारे जो मार्क्स होते हैं वो अप टू द मार्क क्यों नहीं आ पाते हैं? और ये क्वेश्चन बेटा कभी ना कभी आपके दिमाग में तो आया होगा, क्योंकि देखो ऐसा नहीं कि आपकी तरफ से कोई कमी है यार, आप लोग लगे रहते हो। कई बार आपको ना उस लेवल का अप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, बट लिटरली आप लोग लगे रहते हो बेटा। क्योंकि देखो सुबह उठकर आप स्कूल जाते हो, फिर आकर आप कोचिंग जाते हो, ऑनलाइन करते हो, ऑफलाइन करते हो, revision करते हो, सेल्फ स्टडी करते हो, होमवर्क करते हो, बहुत सारी चीजें आप ऐसी करते हो। मतलब ये कि आपके डेडिकेशन में तो कमी नहीं है, हाँ फोकस में कमी हो सकती है, उस पर हम किसी और दिन बात करेंगे। बट सवाल ये पैदा होता है कि जब आप पूरी तरीके से इन्वॉल्व होकर डेडिकेटेड स्टडी कर रहे हो, हर एक कॉन्सेप्ट को बढ़िया तरीके से समझ रहे हो, तो फिर ये रिजल्ट या मार्क्स हमें क्यों कम आते हैं कई बार? और ये एक सवाल है और ये बड़ा ही जेन्युइन सवाल है। मैं बताता हूं ऐसा क्यों होता है कि जब आप पूरे डेडिकेशन के साथ पढ़ाई करते हो फिर भी आपके जो मार्क्स होते हैं वो कम क्यों आते हैं। इसके पीछे कहीं ना कहीं एक कारण होता है बेटा आपके revision करने का तरीका। अब आप बोलेंगे सर revision करने में क्या प्रॉब्लम है, बढ़िया से सिलेबस कंप्लीट करते हैं, फिर वन बाय वन सारे चैप्टर्स के वन शॉट देखेंगे, अपने नोट से revise करेंगे, टाइम मिलेगा तो क्वेश्चन लगा लेंगे, टाइम नहीं मिलेगा तो क्वेश्चन नहीं लगा पाएंगे। ठीक है, इस वाले revision के बाद होता क्या है कि एग्जाम में ना कई बार पता भी नहीं चल पाता कि वो क्वेश्चन कहां से आया है और उसको स्टार्टअप कैसे हम लेंगे। तो आज मैं आपको एकदम शॉर्ट वीडियो में ये बताने वाला हूं कि revision करने का सबसे अच्छा तरीका है क्या। मेरी बात बहुत ध्यान से सुनो। फॉर एग्जाम्पल अभी से मान लेते हैं, मतलब आज कितना है, फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर है बेटा, अभी से मान लेते हैं ऑलमोस्ट सारे बच्चों का ना seventy, sixty to eighty percent syllabus complete हो गया होगा और बहुत सारे बच्चों ने किसी ना किसी चैप्टर का revision करना स्टार्ट कर दिया होगा। अब मैं आपको बताता हूं revision करना कैसे, बहुत ध्यान से देखना। देखो फॉर एग्जाम्पल आज हमारा डे वन है, हम थोड़ा अप्रोक्सीमेशन की बात करेंगे क्योंकि भैया हमारे स्टूडेंट्स बड़े इंटेलिजेंट है, सबका जो अलग अलग स्टाइल से काम चल रहा होता है। ठीक है, डे वन में आपने कोई एक चैप्टर वन स्टार्ट किया, ठीक है, चैप्टर वन स्टार्ट किया। अच्छा ना, इसमें एक चीज जरूर किया करो बेटा, प्लीज अपने सब्जेक्ट्स को डे वाइज मत डिस्ट्रीब्यूट किया करो, क्योंकि इस तरीके से आपका जो सब्जेक्ट है वो हर तीन चार पांच दिन बाद रिपीट होगा और तब तक हो सकता है कि आप बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को स्किप कर जाएं। अब सुनो, फॉर एग्जाम्पल डे वन पे आपने एक पहला चैप्टर स्टार्ट किया, आपने कहा ठीक है सर, और डे पांच तक आपने पहले चैप्टर का revision कंप्लीट कर लिया, ठीक है सर। अब इसके बाद क्या करते हैं, इसके बाद हम क्या करते हैं बेटा, हम ना अगले वाले चैप्टर को स्टार्ट कर देते हैं और इसको पूरी तरीके से स्किप कर देते हैं। बस ये नहीं करना। जब आप सेकेंड चैप्टर का revision स्टार्ट करोगे ना, ठीक है, जो भी इसके बाद डे होगा वो तो आप अपने अपने हिसाब से बना लो। जब भी आप सेकेंड चैप्टर इसके बाद स्टार्ट करोगे ना, मेरी बात ध्यान से सुनना, तो ना उसमें आप क्या करो बेटा, उसमें ना आप 80% क्वेश्चन उसी चैप्टर के किया करो, 80% क्वेश्चन आप उसी चैप्टर के किया करो, प्लस 20% जो आपके क्वेश्चन होते हैं ना वो आप प्रीवियस चैप्टर के किया करो।
पता है इससे क्या होगा? बहुत सारे बच्चे ऐसा नहीं करते हैं, ऐसा नहीं है, बहुत सारे बच्चे ऐसा करता भी है, उनको रिजल्ट मिलता है। तो मेरी बात ध्यान से सुनो, आपने जो नया वाला चैप्टर स्टार्ट किया ना उसमें 80% डेफिनेटली आप क्वेश्चन उस चैप्टर के किया करो, बट 20% क्वेश्चंस आपको कहां से करने हैं सर? प्रीवियस चैप्टर के करने हैं। इसी तरीके से जब आप थर्ड चैप्टर के पढ़ जाओगे तब फिर वहां पर आप क्या करो, फिर 80% क्वेश्चन सर उसी चैप्टर के किया करो, और बचे हुए 20% क्वेश्चन जो है पिछले जो दो चैप्टर्स खत्म हो गए हैं उसके आप कर लिया करो। ट्रस्ट मी, यदि आप ऐसा कर रहे होते हैं तो जो प्रीवियस चैप्टर होते हैं ना बच्चों, उसके revision की ही आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। आगे बात समझ में? तो ये revision करने का बेटा सबसे अच्छा तरीका है, और वो ये है कि किसी भी चैप्टर को आप स्किप मत करिए। मैं आपसे कहूंगा कि जब आप टेंथ चैप्टर पे पहुंचे तो भले आप फर्स्ट चैप्टर के पांच क्वेश्चंस लगाइए, पर आप डेफिनेटली लगाइए, आप कंसिस्टेंटली हर चैप्टर का कुछ ना कुछ पोर्शन डेली करते रहिए, उससे वो चैप्टर हमेशा आपके साथ कनेक्टेड होगा, और जब चैप्टर आपके साथ कनेक्टेड होगा, राइट, तो आपको कभी भी लो कॉन्फिडेंस बिल्कुल भी फील नहीं होगा, बिकॉज आपका वो चैप्टर आपसे कनेक्टेड है। अब जब वहां से क्वेश्चन आएगा तो अनजाना, अजनबी, अनूठा, ऐसा वो चैप्टर आपको नहीं लगने वाला। तो सबसे अच्छा तरीका ये है कि जैसे जैसे चैप्टर्स आगे बढ़ते जाएं, पुराने वाले चैप्टर्स के भी कुछ पोर्शन को आप बढ़िया से एक लाइन में बोले तो पुराने वाले जो चैप्टर्स हैं उसको भी आप बढ़िया से आप revise करते रहिए। एक टाइम ऐसा आएगा कि पूरे सिलेबस का आपका revision एक साथ चल जाएगा और क्वेश्चन पेपर में आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा, हेल्प होगी। यहां तक की बात समझ में आ गई? हाँ जी सर। और revision हम करवा रहे हैं बच्चों आपको <clears throat> Unacademy पर बढ़िया तरीके से। जैसा कि आप लोग जानते हो कि फेस्टिवल सीजन चल रहा है, Unacademy बेटा आप लोगों के लिए लेकर आया है 50% डिस्काउंट आपके जितने भी प्लस सब्सक्रिप्शंस हैं उस पर, और उसके लिए आप कोड यूज कर सकते हो। बहुत ध्यान से सुनना, आप इसके लिए कोड यूज कर सकते हो बच्चों ए आर टेन। अब आप बोलेंगे सर ए आर टेन क्या? देखो हमारे रॉकस्टार बच्चों के लिए ऑलवेज रॉकिंग टेन एक नंबर है, उसको आप लगा दो। ऑलवेज रॉकिंग कोड जो है वो हमारे सारे रॉकस्टार बच्चों के लिए। क्लियर हो गई बात? डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है बेटा, वहां से जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो। और ऐसी ही बहुत सारी चीजें हम सारे एजुकेटर्स आपको बताने वाले हैं कहां पर, राइट। तो आपके कहां पर बताने वाले हैं बच्चे, तो ये बताने वाले हैं बेटा आपकी क्लासेस में। तो revision अब से जब आप करेंगे तो आप प्रॉमिस करिए मुझसे, कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए कि revision जब आप करेंगे तो जिन चैप्टर्स को आप कंप्लीट करते जा रहे हैं भाई उस पर भी फोकस बनाए रखना है, उसको बीच में नहीं छोड़ना है। एक ऐसा टाइम आएगा कि जितने भी आपके चैप्टर्स हैं, जैसे हम केमिस्ट्री की यदि बात करें तो total ten chapters are there in class twelve, right. अब वो पूरे के पूरे चैप्टर सारे कॉन्सेप्ट के साथ आपके दिमाग के अंदर क्या हो जाएंगे सर, फिट हो जाएंगे। और ऐसा करने से आप कभी भी एग्जाम में, क्वेश्चन पेपर में, बीच में कहीं पर भी आप ये समझ लो कि कंफ्यूजन भी नहीं होगा और अटकोगे भी नहीं, ठीक है। तो ये चीज आप जरूर ध्यान रखना और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करना। मैं आपके साथ मिलता हूं सेशन में। थैंक यू सो मच। जय हिंद एवरीवन।